हलो स्टुदेंट्स इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एक स्पेसिल टाइप आफ इन्फॉरेशंस जिसको हम लोग बोलते हैं सी अन्थियम इस टाइप के इन्फॉरेशंस में जेनरली जो है ब्रैक्ट्स फ्यूज करता है और एक स्ट्रक्चर बनाता है जिसको हम लोग इसमें जो है flower arranged कैसे रहता है वो पढ़ना है हम लोगों को इस ब्रैक्ट जो fuse करके जो structure बनाया उसमें जो है एक single female flower present रहता है जिसका pedicill जो होता है main flower से लंबा होता है ठीक है और ये male flower जो है एक single female flower को surround करके रखता है ठीक है और इसका जो important example जो exam में पूछता है वो हो गया सेटिय तो ये जो है special type of inflorescence होते है इसमें mainly हम लोगों को question क्या पूछता है कितने female flower present रहते हैं और pedicill किसका long रहेगा और इसका example thank you next video में कुछ और inflorescence topics से ही पढ़ेंगे और मेरा बाइलोजी अगर आप लोगों को समझ में आता है तो प्लीज मेरे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए और और भी इस्ट्रेइन के साथ share कीजिए thank you झाल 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 झाल